न्यू सिलेबर्स के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, न्यू सिलेबर्स में जो CS Executive का प्रोग्राम है, उसमें उसमें कुल साथ सब्जेक्ट्स होंगे, चार सब्जेक्ट एक मॉड्यूल में, तीन सब्जेक्ट दूसरे मॉड्यूल में, Professional Examination में भी साथ सब्जेक्ट होंगे, that will include two elective papers, तो correspondingly पुराने सिलेबर्स से और नए सिलेबर्स में काफी डिफिरेंस हैं, और नए सिलेबर्स में काफी कम सब्जेक्ट्स हो चुके हैं, पर practical aspect उसका कहीं ना कहीं पुराने सिलेबर्स से जाधा हो चुका है, ठीक है, तो I hope आ आपके उपर लागू होगा, कब आपके उपर applicable होने वाला और कौन-कौन से exemptions आपको मिलने वाले हैं, and again, बाकी साली requirements वैसे कि वैसे ही रहेंगे, cleaning वगरा, सब कुछ हुए साही रहेगा, बाकी अगर आपको कोई डाउट होता है, तो आप कमेंट ब्रॉक्स में मुस्ते फ